Hello all and welcome to RecognitionIAS. Prelims के क्वेश्चन में आप लोगों ने देखा ही होगा कि एवरी ईयर हर साल जो है एक से दो क्वेश्चन नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से आते ही आते हैं। तो फिलहाल में हम लोग बातें करने वाले हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की, सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखेंगे हम लोग, साथ ही साथ में उसको लोकेट भी कर लेंगे। It will be better if you also make a note of it, otherwise you can also download the PDF from the link given below Telegram channel. फटाफट शुरू करते हैं आज के इस नेशनल पार्क के डिस्कशन को। Let us start, let us complete and let us crack, but before that these are our contact details. अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले हम लोग अगर देखते हैं नॉर्थ ईस्ट के जितने भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स हैं, यहाँ पर मैं केवल और केवल फर्स्ट नेम को इंक्लूड किया हूँ। इसके आगे जो भी चीजें हैं वो आपको आसानी से आप गेस कर सकते हैं, इधर it will be national park और it will be wildlife sanctuary. तो जो क्वेश्चन आता है वो यही पूछा जाता है, दो तरीके के क्वेश्चन आते हैं, या तो आपको लोकेट करने को आ जाएगा कि किस स्टेट में है, या फिर नॉर्थ से साउथ में आपको लोकेट करने को आ जाएगा, या दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि कौन से बायोस्फीयर रिजर्व में ये, अ, जो नेशनल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है। तो दोनों ही तरीके के क्वेश्चन आप इजीली टैकल कर सकते हैं अगर आपको ये जानकारी हो कि किस स्टेट में कौन सा नेशनल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो फटाफट हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे असम के बारे में। असम के लिए आप लोगों को पता ही होगा वन हॉर्न राइनो काफी फेमस है यहाँ पर। यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, काजीरंगा, मानस, ओरांग, नामेरी, जल्दापारा, पोबितोरा और डिब्रू सैखोवा, ये कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश में अगर देखा जाए तो यहाँ पर नामधापा, जहां पर स्क्वायरल एक काफी इंपॉर्टेंट स्पीसी है। इसके अलावा मौलिंग, ईटानगर, लाली और मेहाव, ये कुछ important again wildlife sanctuaries. Manipur में देखें तो केबुल लामजाओ आप लोगों ने बहुत ज्यादा फेमस है, बहुत ज्यादा पढ़ा होगा, यहाँ पर फुमदीज के बारे में पढ़ा होगा। इसके अलावा सिरोए, ये कोई एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मेघालय में देखें तो बाल पखरम, इसके अलावा नोकरेक, बाघ मारा, देवरीगढ़ और, अ, यहाँ पर लाखरी वैली, ये जो है इंपॉर्टेंट यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है। सिक्किम में देखें तो कंचनजंगा अगेन काफी इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी इसको इंक्लूड किया गया है। बाकी त्रिपुरा में गुमटी, राव, राव इज डिफरेंट, गुमटी इज अलग, ठीक है। इसके अलावा सेफीजाला और त्रिस्ता, ये जो होता है इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क, इनको अगर लोकेट करेंगे तो आप कंचनजंगा बिल्कुल सिक्किम में बना सकते हैं। This is basically Kanchenjunga.
अगर हम अरुणाचल प्रदेश में देखें तो लाइन से आप बना सकते हैं यहाँ पर, जैसे नामधापा आप बना सकते हैं यहाँ पर। इसके अलावा मोलिंग भी आपको यहीं पहाड़ों में ही मिल जाती है। ईटानगर आपको मिल जाएगा जो कि इसकी राजधानी भी है। लाली मिल जाएगी और मेहाव मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास अरुणाचल प्रदेश में ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस हो जाएंगी। मणिपुर में देखेंगे तो ऑब्वियसली केबुल लामजाओ आपको यहीं पर मिल जाएगा। इसके जस्ट ऊपर में नागालैंड रहता है, लेकिन नागालैंड में ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट हमारे पास वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज या फिर नेशनल पार्क नहीं है। बाकी अगर आगे देखेंगे तो मेघालय में आ जाएंगे, तो मेघालय में दिस इज द एरिया जहां पर नोकरेक है and this is very important again. इसके अलावा बाल पखरम, बाल मारा, डेबरी गढ़, लाहिरी, ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ की लोकेशंस हैं। क्लियर हो गया। तो हम लोगों ने सिक्किम को लोकेट कर लिया, अरुणाचल प्रदेश को लोकेट कर लिया, मेघालय को लोकेट कर लिया और मणिपुर को लोकेट कर लिया। असम में अगर आप आएंगे तो this is the area of Assam. यहाँ पर अगर असम के बारे में देखें तो यहाँ पर देखिए मानस यहीं पर आती है और यहीं से मानस रिवर भी निकलती है। इसके अलावा काजीरंगा भी है, ओरांग है, पोबितोरा है, ये सारे के सारे आसपास ही है। बाकी डिब्रू सैखोवा थोड़ा सा अलग हो जाता है, ठीक है। तो ये हो जाती है और नामेरी इज हियर. तो ये हमारे पास कुछ जो होती है इंपॉर्टेंट लोकेशंस हो जाती हैं। लास्टली त्रिपुरा के बारे में देखेंगे तो त्रिपुरा आप यहीं पर देख सकते हैं, this is Gumti, Rao and lastly यहाँ पर त्रिस्ता और सेफी जाला, ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर नेशनल पार्क्स हो गए। आगे बात करें तो नेशनल पार्क हमारे पास आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के हैं and these are very important. हर साल जो होता है इसको लेकर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, चाहे वो वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट की लोकेशन को लेकर के हो या फिर मैच द फॉलोइंग करके हो, तो दोनों ही चीजों में ये काफी इंपॉर्टेंट है। मैं कहूंगा वन बाय वन इसके सारे ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क को याद रखिएगा। इसके अलावा आंध्र प्रदेश में देखें तो कंवल नेशनल पार्क जो कि एक्चुअली अब चला गया है तेलंगाना में, तो इसको ध्यान में रखिएगा, ये अब तेलंगाना में चला गया है। इसके अलावा तडवई, पखल, नागार्जुन सागर, श्री सेलम, फिर पापीकोंडा, रोल्लापादु, कुधिनिया और गुंडला ब्रह्मेश्वरम और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क, ये कुछ इंपॉर्टेंट जो होता है आंध्र प्रदेश के नेशनल पार्क है, जिसमें से लास्ट ईयर भी कई सारे इसमें से पूछे गए थे, लाइक रोलापाडु और पापी कोंडा और गुंडला ब्रह्मेश्वरम, ये सारे के सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। कर्नाटका में देखें तो देखिए Bandipur is again very important location here. इसके अलावा दांडेली, बनेरघाटा, भद्रा, मुकाम्बिल एंड नागरहोल, सोमेश्वर, तुंगभद्रा, अंशी, कुद्रेमुख, कावेरी और घाट प्रभा। हालांकि कुछ तो यहाँ पर नदियों के नाम के ही नाम पे पढ़ दिए गए हैं, तो इसलिए जो होता है अगेन आसानी से आप याद रख सकते हैं, but it has important in the locations. Kerala में अगर बात करें तो उडुक्की हो गया, इसके अलावा परम्बीकुलम हो गया, पेरियार हो गया, वयनाड हो गया, इराम्बीकुलम, राजमल्ले हो गया, एक साथ में ही है। साइलेंट वैली जो कि हालांकि कुछ पार्ट इसका कर्नाटक और तमिलनाडु में भी है, नेरियार हो गया, पेरियार हो गया, Peppara, Shendurney and Mukurthi national park. This is again very important locations. Last year भी इससे काफी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तमिलनाडु में देखेंगे तो देखिए कलक्कड़, कलक्कड़ मुदुनथुरई, ये इंपॉर्टेंट है। कलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट हालांकि ये एडजॉइनिंग में है, मतलब कि तीनों स्टेट्स के सेंट्रल पोजीशन पे आ जाता है, लेकिन जो अगर लोकेशन देखेंगे तो ये तमिलनाडु में ही इसके लोकेशन आती है। इसके अलावा शेनकोट्टई, ये भी यहाँ की एक लोकेशन है, मुडु मलाई और सत्यमंगलम। तो अगर आप देखेंगे तो जनरली सारे ही क्वेश्चन आपको पास्ट ईयर्स में मिल जाएंगे यहाँ से। लोकेशन अगर आप देखेंगे तो देखिए this is the area. Actually क्या है कि इस तरीके से यहाँ पर लोकेशन है और यहाँ पर ये तमिलनाडु एरिया है, this is Kerala का एरिया और यहाँ पर कर्नाटक का एरिया है। Most of the wildlife sanctuaries आपको इसी इलाके में मिलेंगे यहाँ पर, चाहे वो साइलेंट वैली हो, चाहे वो आपकी आ, और भी कोई सी भी हो, तो ये सारी की सारी लोकेशंस आपको यहीं पर मिल जाएगी। लोकेशन मैं यहाँ पर लोकेट नहीं कर रहा हूँ because again जो होती है सारी ही लोकेशंस अपने आप में इंपॉर्टेंट है, सारे ही नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है। उड़ीसा में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए सिमलीपाल, वेसीपल्ली और बालूखांड, सतकोशी और सीजू नेशनल पार्क। इसके अलावा एक और आप यहाँ पर लिख सकते हैं, this is गहिर माथा, यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं, अगेन इसको इंक्लूड कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर ऑलिव रिडले टर्टल जो होते हैं वो आते हैं और नेस्टिंग करते हैं, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट लोकेशंस। ठीक है, महाराष्ट्र में मैक्सिमम आप जानते ही होंगे, जैसे बोरीवली हो गया, तडोबा अंधेरी, तडोबा अंधेरी और तेलंगाना के कुमारम भीम के बीच में एक पुल बनाया गया, एक ब्रिज बनाया गया है जो कि बेसिकली नेचुरल ब्रिज के रूप में बनाया गया है, जहां से जो टाइगर्स हैं उनको कंजर्व किया जा सके। तो इसके लिए एक जो होता है ब्रिज है। इसके अलावा तानसा संजय गांधी, अब देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र में संजय गांधी नेशनल पार्क है और छत्तीसगढ़ में संजय नेशनल पार्क है। यहाँ पर गांधी एक्स्ट्रा जुड़ा हुआ है, ये ध्यान में रखिएगा, कंफ्यूज किया जा सकता है। इसके अलावा Bor national park, Chandoli national park, इसके अलावा Chaparala, great Indian bustard sanctuary, Koyna और नगजीरा, ये important locations of national park है। मध्य प्रदेश में पंचमढ़ी, माधव, कुन्हा, किसली, इसके अलावा गांधी सागर, बांधवगढ़, फासिल पन्ना, सतपुड़ा, रातापानी और पेंच, जिसमें से बांधवगढ़ काफी इंपॉर्टेंट है और पेंच भी काफी इंपॉर्टेंट है। बाकी लोकेशंस तो सारी इंपॉर्टेंट है, but these two are generally coming into the examination. Chhattisgarh में देखेंगे तो देखिए इंद्रावती हो गया, बादल खोल हो गया, भैरवगढ़ हो गया, संजय नेशनल पार्क जैसा अभी देखें, गुरु घासीदास हो गया, कंकर नेशनल पार्क हो गया। तो ये अगेन जो होता है काफी इंपॉर्टेंट है। अगेन लोकेशन आप लोकेट कर सकते हैं, यहाँ पर लोकेट करने का ऐसा कोई यहाँ पर सीन नहीं है, because यहाँ पर जनरली जो होती है आसपास ही सारी सेंचुरीज हैं और जनरली इस पे क्वेश्चन नहीं बनते हैं। आगे गोवा के बारे में देखेंगे तो अगेन यहाँ पर भी कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे भगवान महावीर, ये एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, Bodla national park and Cotigao national park, ये भी इंपॉर्टेंट लोकेशंस है। गुजरात में बालरम हो गए, गिर गिर हो गया। गिर में आप लोगों को पता है कि यहाँ पर एशियाटिक लॉयन पाया जाता है जो कि यहाँ का एंडेमिक है। इसके अलावा वॉल्डर हो गया, वंसदा हो गया, मरीन नेशनल पार्क हो गया। मरीन नेशनल पार्क हालांकि अंडमान निकोबार में भी है, ठीक है। इसके अलावा शिल्पानेश्वर और नाल सरोवर, नाल सरोवर में अगेन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड काफी ज्यादा पाया जाता है, तो this is very important. Rajasthan में अगेन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का लोकेशन है रणथंभौर, सरिस्का जो कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मतलब नेशनल पार्क है, sorry, Keoladeo this is wild life sanctuary and bird sanctuary, desert national park और जवाहर सागर अगेन ये भी लोकेशंस है। बाकी यहाँ पर आप लोकेट करने के लिए लोकेट कर सकते हैं गोवा, बहुत ही छोटे से लोकेशन है और उसमें भी तीन ये नेशनल पार्क्स हैं। बाकी गिर नेशनल पार्क आपको मिल ही जाएगा यहाँ पर और आसपास की जितनी भी सेंचुरीज है वो भी मिल जाएंगी। राजस्थान में अगर आप देखेंगे तो मेनली सवाई माधोपुर के एरिया में यहीं पर आपको मैक्सिमम जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स हैं मिल जाएंगे। आगे देखेंगे तो उत्तर प्रदेश में आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश में देखिए ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर Katarnia Ghat this is very important, जहां पर आपको लॉयंस वगैरह देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा नेशनल चंबल जो कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे आता है, and this is in where, this is in Bahraich, ठीक है। आगे अगर देखेंगे तो this is Chandraprabha जो कि रिवर के नाम पे पड़ा हुआ है, Dudhwa national park and Hastinapur national park, ये दो जो होता है पार्क्स आएंगे। बिहार में अगेन काफी इंपॉर्टेंट है गौतम बुद्ध, राजगीर, संजय गांधी जूलॉजिकल पार्क, ये ध्यान में रखिएगा, दिस इज जूलॉजिकल पार्क क्योंकि नेशनल पार्क तो महाराष्ट्र में है। वाल्मीकि नेशनल पार्क, ये सारे ही जो होता है आपको ध्यान में रहेंगे क्योंकि सबकी लोकेशन मतलब ये अपने आप में हिस्टोरिकल लोकेशंस हैं। झारखंड में देखेंगे तो तोप चांची या लवलोंग या फिर Hazaribagh, Dolma, Belta and this is Mahuar Palkot, ये भी अगेन इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं। वेस्ट बंगाल में देखेंगे तो मैक्सिमम आपको पता ही होगा सुंदरबन हो गया, बुक्सा हो गया, Neora valley this is again very important, नया है, पूछा जा रहा है आजकल एग्जाम्स में। यहाँ पर लोकेशन आपको याद रखनी इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहाँ पर वेस्ट बंगाल है जरूर यहाँ पर, लेकिन बुक्सा वगैरह यहाँ पर पाया जाता है, मतलब माउंटेन एरिया में न्योरा हो गया या फिर बुक्सा हो गया, तो ये इंपॉर्टेंट लोकेशन है। बाकी सुंदरबन तो खैर आपको पता ही है कहाँ पर होगा। बाकी झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश के लिए लोकेशंस आपको इस बॉर्डर पे मिल जाएंगी जहां पर मध्य प्रदेश, यूपी, झारखंड और बिहार इन सबका बॉर्डर लगता है, तो इस एरिया में आपको सारी ही मैक्सिमम जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है वो मिल जाएंगे। आगे झारखंड, जम्मू कश्मीर में देखेंगे तो दाचिंगम अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, जहां पर कश्मीर स्टैग मिलता है। बाकी Hemis national park, Kishtwar, Salim Ali, Gulmarg national park, Karakoram, Limber, Nandini और सुरिनसार, मानसार जो कि एक जो होता है वेटलैंड भी है, ये भी जो होता है नेशनल पार्क में आ जाता है। पंजाब में देखेंगे अगेन, हालांकि कुछ खास इंपॉर्टेंट जो है उसमें वो हरिके ही है, लेकिन बाकी के भी कुछ नेशनल पार्क्स हैं जो कि अगेन एग्जाम में आ सकते हैं, जिसमें से एक है अबोहर, इसके अलावा वीर नाम से सारे हैं, जैसे वीर धुरियालपुरा या फिर वीर मोतीबाग, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। हिमाचल प्रदेश में यहाँ पर है सिकरी देवी, ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। रोहला हो गया, ग्रेट हिमालयन जो कि अगेन काफी इंपॉर्टेंट है और न्यूज में भी बने रहते हैं। पिन वैली अगेन इंपॉर्टेंट है और भंदाली एंड गोविंद सागर। हालांकि यहाँ पर मनाली नेशनल पार्क भी है, लेकिन मनाली आपको ऑलरेडी पता है कि this is a hill station, आप ये याद रखेंगे आप हमेशा ही। उत्तराखंड में देखेंगे तो वैली ऑफ फ्लावर्स जो है पर अल्पाइन टाइप की क्लाइमेट पाई जाती है। Jim Corbett, Raja ji national park, Nanda Devi और गंगोत्री, ये सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स यहाँ पर हैं। हरियाणा में देखेंगे तो सुल्तानपुर और चौटाला यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस है। यहाँ पर जब आप जम्मू कश्मीर में देखेंगे तो जम्मू कश्मीर में मैक्सिमम लोकेशंस आपको इस एरिया में ही मिलेंगी, जो कि माउंटेनियस इलाका है, माउंटेन का इलाका है, चाहे वो हेमीज हो, चाहे दाचिंगम हो या फिर किश्तवर हो, तो ये सारी लोकेशंस यहीं पर आपको मिलेंगी। बाकी पंजाब में तो आपको पता ही है कि ये हरिके और यहाँ पर जहाँ पर भी लोकेशंस मिल रही होती हैं तीनों स्टेट की, वहां पर मिल जाएंगी। हिमाचल प्रदेश में आपको पता ही है। बाकी उत्तराखंड में अगेन आपको जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है वो माउंटेन एरिया में मिलेंगी, जैसे साइलेंट वैली यहाँ, sorry this is valley of flowers यहाँ पर मिल जाएगा, नंदा देवी आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये आपकी लोकेशंस हो जाएंगी। लास्टली अंडमान एंड निकोबार के बारे में आ जाता है, और जनरली यहाँ पर आपके जो आइलैंड्स हैं वही यहाँ पर नेशनल पार्क उसी के नाम पे बनाती है, जैसे रॉस हो गया, मरीन नेशनल पार्क हो गया, मिडिल बट्टन हो गया, इसी तरीके से बट्टन के नाम से नॉर्थ और साउथ बट्टन भी है, तो आप बट्टन याद रखिएगा, बाकी नॉर्थ साउथ मिडिल सारे ही याद रहेंगे। बाकी माउंट हेरिट हो गया, Saddle Peak again very important, Barren हो गया, साउथ सेंटिनल नेशनल पार्क हो गया, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट। इसके अलावा क्रिश्चियन नेम्स जितने भी आपको मिलेंगे वो सारे ही अंडमान निकोबार की ही लोकेशंस होंगे। बाकी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लाइन से आपको आइलैंड्स मिलेंगे, जैसे नारकोंडम हो गया या सैडल पीक हो गया, तो इस तरह से जितने भी लोकेशंस हैं वो सारे ही लोकेशंस अपने आप में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर नेशनल पार्क्स हैं जहां पर हम लोग लोकेट किए हुए हैं। तो फिलहाल this is the end of the lecture and we have already seen a number of national parks and wildlife sanctuaries. आपको ये सारी सेंचुरीज याद करना है। पीडीएफ Telegram Channel में डिलीवर किया जा चुका है, वहां पर जाकर के आप उस पीडीएफ को डाउनलोड करके याद कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.